अगस्त में भोपाल व विदिशा में हुई भारी बारिश के बेतवा सहित अन्य नदियों में बाढ़ फसलों को भारी नुकसान हुआ है। इसके बाद सितंबर में लगातार एक सप्ताह तक हुई बारिश से सोयाबीन 40 से 50 फीसदी तो उड़द 80 फीसद तक खराब हो गई है। वहीं बची हुई फसल बचाना भी किसानों के लिए चुनौती बन गया है। इधर मौसम विभाग ने चार दिन बाद से फिर से भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है। यदि ऐसा हुआ तो खेतों में खड़ी सोयाबीन फसल पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगी। अब मौसम विशेषज्ञों ने आगामी चार से आठ अक्टूबर तक क्षेत्र में भारी बारिश के आसार बताए हैं। इस चेतावनी के आने के बाद शुक्रवार से किसानों की चिंता बढ़ गई है। वे खेतों में खड़ी फसल को बचाने के लिए मजदूरों से कटाई करवा रहे हैं। गांव में मजदूर कम पड़ गए तो ट्रैक्टर लेकर शहर पहुंचे और वहां से मजदूरों को ट्रैक्टर ट्राली में बिठाकर गांव ले गए। भारत सरकार ने मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार बताया है कि जिले में आगामी पाँच दिनों के दौरान 32 मिलीमीटर बारिश होने के आसार हैं। हवा की दिशा उत्तर से पश्चिम रहेगी। इस दौरान हवा की गति 14.2 से 19.9 किलोमीटर प्रति घंटा रहने की उम्मीद है और सबसे ज्यादा 5 अक्टूबर को 32 एमएम बारिश होने का अनुमान लगाया गया है। वहीं कृषि विशेषज्ञों ने सलाह दी है कि सोयाबीन की पकनी हुई फसल की कटाई कर शीघ्र थ्रेसिंग करा ली जाए। संभव हो तो हार्वेस्ट से कटाई का कार्य करें। खेतों में खड़ी फसलों की स्थिति अभी ऐसी है कि किसान संभाल भी नहीं पा रहे। सत्तर हजार हेक्टेयर में लगी उड़द की फसल को सितंबर के अंत में हुई बारिश के कारण सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। वहीं जलालपुर के एक किसान ने कहा है कि मैंने पांच बीघा में सोयाबीन बोई थी जो पककर तैयार हो चुकी थी, लेकिन 40 से 50 फीसद नुकसान सोयाबीन फसल में हुआ है। वहीं पाँच से छह बीघा में लगाई गई उड़द की भी फसल पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी है। वहीं दूसरे किसानों का कहना है कि उड़द फसल 100 फीसद खराब हो गई है। उड़द तो हाथ से निकली ही निकली, लेकिन बची सोयाबीन फसल को समेटना भी मुश्किल हो रहा है। खेतों की मिट्टी गीली होने के कारण कटाई भी नहीं हो पा रही। वहीं सड़ौदा क्षेत्र के ग्राम खाईखेड़ा, करखिया, रवनई, बोईनगा, मियापुर, चिरौली चक, इन सभी इलाकों में उड़द में 100 फीसद तो सोयाबीन में अमूमन 40 से 50 फीसद तक का नुकसान देखने को मिल रहा है। ऐसे में अगर अब बारिश होती है तो सोयाबीन की फसल पूरी तरह से इन क्षेत्रों में बर्बाद हो जाएगी। Bureau report, market times TV.